नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत करते हैं ClickToday के आज के इस वीडियो में। और जो भी 2020 से 23 सेशन वाले स्टूडेंट है जिनका भी रिजल्ट आया है और शो नहीं कर रहा है ऑनलाइन, तो आपको आगे क्या करना रहेगा। तो सबसे पहले तो एक बार और चेक कर लो रिजल्ट को, क्योंकि रिजल्ट जो है ठीक किया गया है बहुत लोगों का अभी अभी। अगर आपका अभी भी जो है नाम नहीं शो कर रहा है, सिर्फ रोल नंबर शो कर रहा है, या फिर कॉलेज का नेम नहीं शो कर रहा है, या फिर किसी सब्जेक्ट का मार्क्स नहीं शो कर रहा है, तो आपको क्या करना रहेगा ये इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। सबसे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा, और ये वीडियो जो है उन सभी स्टूडेंट तक शेयर करेगा जिनका भी रिजल्ट पेंडिंग में गया है, और वो आपके कॉन्टेक्ट में आपके फ्रेंड अगर है तो उनको शेयर कर दीजिएगा इस वीडियो को। तो देखिए, अभी समस्याएं जो है हमेशा आती है इस यूनिवर्सिटी के साथ कि जब भी रिजल्ट पब्लिश किया जाता है तो रिजल्ट या तो पेंडिंग जाता है स्टूडेंट्स का, या फिर एब्सेंट बता रहा होता है जबकि आप प्रेजेंट होते हैं। तो इन सारे केसेस में क्या होता है कि आपको एप्लीकेशन लिखना पड़ता है, अपने कॉलेज को एप्लीकेशन लिख के देना पड़ता है। कॉलेज आपके एप्लीकेशन को फॉरवर्ड करती है यूनिवर्सिटी में, फिर जाकर के आपका रिजल्ट जो है ठीक किया जाता है। तो जिन भी स्टूडेंट का एब्सेंट, पेंडिंग या फिर कुछ भी शो नहीं कर रहा है, तो उनको क्या करना है, अपने कॉलेज जाइएगा, और पेंडिंग किस कारण से है ये भी जो है उस पर कारण मेंशन होगा। अगर मेंशन नहीं है तो फिर जो है फिर भी आपको अपने कॉलेज जाकर के एप्लीकेशन लिख के देना ही पड़ेगा। तो पेंडिंग जो है कुछ स्टूडेंट का लिख रहा है कि एब्सेंट इन टू सब्सिडरी या सब्सिडरी टू, मतलब सब्सिडरी सेकंड सब्जेक्ट में आप जो है एब्सेंट रहे हैं, इसकी वजह से रिजल्ट आपका पेंडिंग हुआ है। तो ये चीजें होगी। इसके अलावा कुछ भी अगर लिखा हुआ है तो वो भी आप कमेंट करके बता दीजिएगा। तो आपको क्या करना है, डायरेक्ट जाइए अपने कॉलेज, और जो ऑनलाइन वाला रिजल्ट आया है उसका लीजिए प्रिंट आउट, अपना एडमिट कार्ड का लीजिए फोटोकॉपी करा लीजिए, और फिर आप अपने रजिस्ट्रेशन स्लिप का फोटोकॉपी करा लीजिए, और एप्लीकेशन जो है डायरेक्टली सेवा में परीक्षा नियंत्रक BRABU Muzaffarpur लिख करके विषय लिखेंगे। विषय लिखने के बाद जो है उस विषय में लिखेंगे कि परीक्षा का परिणाम जो है लंबित होने के संदर्भ में, ठीक है। उसके बाद जो है आप पूरा जो है कंटेंट लिखेंगे, यानी कि पूरा जो मैटर है वो लिखेंगे। मैटर में आपको अपना नाम लिखना होगा, अपना रजिस्ट्रेशन नंबर किस कॉलेज से है, आपका एग्जामिनेशन रोल नंबर क्या है, और किस संकाय से, यानी BA, BCom, BSc किससे है, आप जो ये सारी चीजें उस एप्लीकेशन में लिखेंगे। और उसके बाद जो है आपको ऑनलाइन वाला जो रिजल्ट है उसका फोटोकॉपी, आपको रजिस्ट्रेशन स्लिप का फोटोकॉपी, उसके बाद जो है आपका जो एडमिट कार्ड है पार्ट वन का उसका फोटोकॉपी लगाते हुए अपने कॉलेज में जमा करना रहेगा। कॉलेज फॉरवर्ड करेगी आपके एप्लीकेशन को यूनिवर्सिटी को। उसके बाद यूनिवर्सिटी जो है आपका रिजल्ट ठीक करके ऑनलाइन जो है शो करवाएगी, शो करना शुरू हो जाएगा। आपको ये प्रोसेस करने में टोटल बारह दिनों का समय लगने वाला है। तो आप अपने कल कॉलेज जाओ और फिर जो है ये सारा प्रोसेस करो जो कि मैंने आपको बताया है। और जो आपका एप्लीकेशन है वो पहुंचता है नवीन सर के पास। नवीन सर जो कि ऑनलाइन का काम वगैरह जो है संभालते हैं यूनिवर्सिटी का, वही जो है आपका एप्लीकेशन लेंगे, मतलब फॉरवर्ड होता है उनको मेल के थ्रू, और वो आपका एप्लीकेशन देखते हैं। देखने के बाद वो आपका डेटा पूरा मैच करते हैं। मैच करने के बाद कुछ त्रुटियां होती है उसे सुधार करके फिर रिजल्ट को ऑनलाइन पब्लिश किया जाता है। तो अगर ऐसी परेशानी है तो कॉलेज जाके आपको एप्लीकेशन बस सिंपल सा लिख के कॉलेज में जमा करना है, या फिर प्रिंसिपल मैम से मिल लेना, सर से मिल लेना और उनसे डायरेक्टली पूछना कि क्या मैं डायरेक्टली ये एप्लीकेशन लेकर के यूनिवर्सिटी जा सकता हूँ। हालांकि परीक्षा नियंत्रक जी जैसा कि बताए थे कि एप्लीकेशन कॉलेज ही फॉरवर्ड करेगी यूनिवर्सिटी को, स्टूडेंट को नहीं भेजेगी यूनिवर्सिटी, क्योंकि स्टूडेंट यूनिवर्सिटी जाएगा उनको क्या पता है ये स्टूडेंट कौन से कॉलेज से। इसलिए आप अपने कॉलेज में ही जमा करो और प्रिंसिपल को रिक्वेस्ट करो, बोलो कि सर जल्दी से जल्दी रिजल्ट सुधार करवाने की प्रयास करिए, ठीक है। जिनका भी रिजल्ट शो नहीं कर रहा है ऑनलाइन, पेंडिंग है, एबसेंट है, वो सारे स्टूडेंट जो ये काम कर लेंगे, ठीक है। और जो भी प्रमोटेड हो गए वो लोग घबराएंगे नहीं, आप लोग पार्ट टू का एग्जाम भी देंगे, साथ ही साथ अपने पिछले सेशन के साथ पार्ट वन का जो भी पेपर में बैक लगा है उस पेपर का परीक्षा भी देंगे। फिर जो भी स्टूडेंट का ऑनर्स पेपर में बैक लगा है, किसी ऑनर्स के एक पेपर में बैक लगा है, तो आपको दोनों ऑनर्स पेपर का जो है परीक्षा देना होगा। एक किसी ऑनर्स पेपर में लगा यानी पेपर वन या पेपर टू, किसी भी एक में अगर आपको बैक लगा यानी आप प्रमोटेड हुए उसमें, तो आपको दोनों ऑनर्स का जो है परीक्षा देना पड़ेगा। ये बात आप सुन लीजिए और समझ लीजिए। इस वीडियो में बस इतना ही। आपको इस वीडियो से काफी मदद मिली होगी आशा करते हैं हम। और इस वीडियो को अगर आप लाइक नहीं किए तो लाइक कर दीजिए, चैनल पे अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, वैल्यूएबल कमेंट नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर करिएगा। तब तक के लिए हम चलते हैं, धन्यवाद।